हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं मेरे channel happy to help you. आज मैं एक नया टॉपिक के साथ आ गया हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे देख सकते हैं Google sheet to H T M L. यहाँ पे एक डेटा दिया है। इस डेटा को मैं एक्सेल फाइल में नहीं, गूगल शीट में नहीं, H T M L five में मैं देखूंगा। मतलब H T M L form में जैसे वेबसाइट में दिखाया जाता है उस तरह से कैसे दिखाया जाता है उसको मैं दिखाने जाऊंगा। ठीक है, फर्स्ट ऑफ ऑल देख सकते हैं यहाँ पे एक डेटा है, डमी डेटा है। उस डमी डेटा को मैं H T M L form में लेके जा रहा हूँ। ओके, तो इस वीडियो में ध्यान से बने रहेगा, तो मैं वन बाय वन आपको दिखा रहा हूँ। ओके, तो चलिए चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस डेटा को बना लेने के बाद आपको H T M L file बनाना, H T M L file बनाना होगा। वो भी मैं बना दूंगा, उसका कोई ज़रूरत नहीं है आपको बनाने के लिए, मैं ही आपको बना के दे दूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल इस तरीके से एक डेटा मिलेगा। देखिए इस तरीके एच टी एम एल एक web page मिलेगा। इसमें आप सिंपली सेम डेटा को यहाँ पे मिरर कर सकते हैं। जो भी डेटा हो वो डेटा एक पूरा एक्सेल फाइल को आपको देने का जरूरत नहीं है। आप सिर्फ किसी ये वाला ये वाला फाइल, ये वाला जो लिंक है, इसका जो लिंक बनता है, लिंक को किसी को शेयर कर दीजिएगा, तो फिर डायरेक्टली आप किसी को सेंड कर सकते हैं, उसमें वो आपका डेटा देख सकता है, मगर कोई मॉडिफिकेशन नहीं कर पाएगा। यहाँ पे कोई भी मॉडिफिकेशन, कहीं पे भी क्लिक करिए मॉडिफिकेशन नहीं होगा। ओके, तो सिर्फ मॉडिफिकेशन आप यहाँ पे करेंगे और डेटा शो इधर होगा। ठीक है, इसको आपका वेबसाइट में या आपका किसी भी किसी भी ब्लॉगिंग पेज में या कोई किसी भी, भी पेज में भी डाल सकते हैं, व्हाट्सएप में भी डाल सकते हैं, वो यहाँ पे डेटाबेस को देख सकता है, मगर सिर्फ व्यू कर सकते हैं, कुछ एडिट नहीं कर पाएगा। ओके, तो आप खुद से भी वो कर सकते हैं। तो चलिए कैसे किया जाता है मैं आपको बता दे रहा हूँ। ओके, तो इस वीडियो के पूरा ध्यान में, मतलब पूरी देर तक देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। ओके, तो चलिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं यहाँ पे एक डेटाबेस है। मैं अगर आप चाहते हैं तो इस डेटा को डिलीट भी कर सकते हैं। मान लीजिए इसको one two three four five six six data है और सेवन वाले को मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। ओके, तो चलिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ पूरा। ओके, और इस फाइल को भी उठा के मैं डिलीट कॉलम कर देता हूँ। ओके, तो अब देख सकते हैं one two three four five six तक है। अब चलते इस डेटा को मैं एक बार रिफ्रेश करता हूँ। अब देखिएगा ये वाला लास्ट वाला जो कॉलम है वो हट जाएगा। Okay, one two three four five, one two three four five six तक हो गया। यहाँ पर भी देखिए one two three four five six तक हो गया। ओके, तो इस तरीके से जितना सारा यहाँ पे मॉडिफिकेशन मॉडिफिकेशन करेंगे आप यहाँ पे शो करेगा। ओके, तो अब चलते कोई भी डेटा को लास्ट तक मैं इस डेटा को पूरा ही डिलीट कर देता हूँ। ओके, अब देखिए one two three four five six तक है मेरे पास। ओके, फाइव तक है एक हेडर को छोड़ के। अभी इसको बाहर में क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखिए फिर से एक बार रिफ्रेश करेंगे, देखिए डेटा शॉर्ट हो गया, छोटा हो गया। ओके, देखिए one two three four five यहाँ तक डेटा आपका आ गया। ओके, इस तरीके से आप डेटा को मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। आप चाहते हैं तो एक नया कॉलम भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरीके से एक कॉलम ऐड कर दीजिए, मेरे पास है इधर ऑलरेडी पड़ा हुआ, हाँ सर नहीं है, ठीक है, इसमें कर दीजिए। और इस तरीके से आप एक मॉडिफिकेशन कर दिए और इसका आप कॉपी करके पूरा ही डाल दीजिए। ओके, तो इसको मैं पूरा ही ब्लॉक इसका कर देता हूँ। हाँ, अब देखिए एज बोल के एक यहाँ पे फिर से मैंने डाल दिया हूँ। ओके, अब चलते फिर से प्रोजेक्ट में, मतलब फिर से मेरा मेन फाइल में मेन फाइल में देखिए यहाँ पे एक एज नाम के ऐड हो गया। ठीक है, आपको कुछ कोड लिखने का जरूरत नहीं है, सब बैकएंड में काम करेगा। आपको सिर्फ यहाँ पे मॉडिफिकेशन करना होगा और इसमें आपको डायरेक्टली शो किया जाएगा। ओके, और इस फाइल को आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं, आपका ब्लॉगिंग चैनल में हो सब वो भी शेयर कर सकते हैं, आपको कोई कंपनी का शेयर कर सकते हैं, कंपनी का वेबसाइट में शेयर करते हैं, आपका मर्जी, आप कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं। ओके, तो फिर इस फाइल को अगर चाहिए तो प्लीज़ नीचे देखिए व्हाट्सअप मेरा नंबर दिया है, उसमें मुझे कांटेक्ट करके इस फाइल को आप ले सकते हैं मुझसे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, और चलिए सीखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। ओके, जब मेरे से आप ये वाला फाइल ले लेंगे तब आपको एक लिंक दिया जाएगा, मेरे व्हाट्सएप से एक लिंक मिलेगा। उस लिंक को क्लिक करने के बाद इस तरीके से एक डेटाबेस को आपको पहुंच जाना पहुंच जाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे ना, सिंपली करेंगे क्या, इस फाइल में इस फाइल में जब क्लिक कर दिए, क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज ओपन हो गया, एक गूगल शीट ओपन हो गया। आपको क्या करना है, फाइल टैब में जाना होगा, मेक ए कॉपी में क्लिक करेंगे। मेक ए कॉपी में क्लिक करने के बाद एक नाम डाल दीजिएगा, ठीक है, कोई भी एक नाम डाल दीजिएगा, फिर मेक ए कॉपी कर लीजिएगा। ओके, कॉपी करने के बाद इसको कैंसिल, मतलब कॉपी करने के बाद देखिए इस तरीके आपका नाम जो यहाँ पे सेव करेंगे वहाँ पे डायरेक्टली आगे आ जाएगा। ओके, तो आ जाने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको जाना पड़ेगा एक्सटेंशन में। ओके, एक्सटेंशन में जाने के बाद यहाँ पे ऐप स्क्रिप्ट बोल के एक ऑप्शन दिया है, ठीक है, ऐप स्क्रिप्ट में जाएंगे। ऐप स्क्रिप्ट में जाने के बाद यहाँ पे लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली आपको यहाँ पे और कुछ छेड़खानी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। जितना सारे ऑप्शन दिया गया है यहाँ पे कुछ छेड़खानी करने का जरूरत है नहीं है। डायरेक्टली आप यहाँ से न्यू डेवलपमेंट की करिएगा, उसके बाद यहाँ पे डिप्लॉय करिएगा। डिप्लॉय करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग का टाइम लेगा। ऑथराइजेशन कर दीजिएगा, इसको ऑथराइज कर दीजिएगा आपका Email address से। इसमें क्लिक करेंगे, एडवांस में जाएंगे, इसमें से अनसेप इसमें करेंगे। उसके बाद एकदम नीचे देख सकते हैं अलाउ का ऑप्शन है। उसके बाद एक लिंक आपको मिल जाएगा, इस तरीके से एक लिंक मिल जाएगा। इसको ओपन करिएगा, देखिए देख सकते हैं आपका डेटा यहाँ पे विजुअल हो जाएगा। जो भी डेटा यहाँ पे है यहाँ पे डायरेक्टली शो किया जाएगा। ओके, तो इस तरीके से डेटा बनता है। आप चाहे तो इस डेटा को भी यूज कर सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा व्हाट्सएप नीचे लिंक दिया गया है, और एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स पहले पढ़ लीजिए, उसके बाद मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए। कांटेक्ट करने के बाद मैं आपको फाइल वन टू वन मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, ठीक है। इतना देर देखने के लिए बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। और मेरे चैनल को Please subscribe कर लीजिएगा। धन्यवाद, फिर मिलेंगे एक नया वीडियो के साथ।